नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि escigress tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, escigress tablet को कैसे लेना चाहिए और escigress tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि escigress tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। escigress tablet का उपयोग डिप्रेशन होने पर और एंजाइटी यानी चिंता व तनाव को दूर करने के लिए escigress tablet का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा जिन व्यक्तियों को नींद कम आती है उन व्यक्तियों को भी डॉक्टर कभी-कभी escigress tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। इसके अलावा पैनिक डिसऑर्डर होने पर भी escigress tablet का उपयोग किया जाता है। पैनिक डिसऑर्डर होने पर व्यक्ति बहुत ज्यादा भयभीत और डरा हुआ रहता है। escigress tablet पाँच एम जी, दस एम जी व बीस एम जी की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। अब हम डिस्कस करेंगे कि escigress tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। escigress tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में एसिग्रेस 5 एम जी टैबलेट या एसिग्रेस 10 एम जी टैबलेट को दिन में एक बार और सोते समय लेने की सलाह देते हैं, लेकिन बाद में जरूरत पड़ने पर डॉक्टर एसिग्रेस 20 एम जी टैबलेट को भी दिन में एक बार लेने की सलाह दे सकते हैं। escigress tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको escigress tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में escigress tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में escigress tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आने का मन होना, सिरदर्द होना, मुंह में सूखापन होना, पसीना अधिक आना, नींद अधिक आना, चक्कर आना, घबराहट होना, बदहजमी होना, पेट में दर्द होना, पेट से गैस निकलना और उबासी आना आदि साइड इफेक्ट्स escigress tablet की वजह से हो सकते हैं। कुछ व्यक्तियों में escigress tablet की वजह से नींद न आने की समस्या भी हो सकती है। इसके अलावा escigress tablet की वजह से याददाश्त कमजोर होना, शरीर में थकान व सुस्ती रहना, दस्त होना या कब्ज होने की समस्या हो सकती है। लंबे समय तक escigress tablet का सेवन करने की वजह से शरीर का वजन ज्यादा भी हो सकता है और शरीर का वजन कम भी हो सकता है। escigress tablet की वजह से सेक्स करने की इच्छा कम हो सकती है और पुरुषों में सेक्स के दौरान सीमन निकलने में देरी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि escigress tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। escigress tablet को लाइनजोलिड एंटीबायोटिक, खून पतला करने वाली दवाओं और डिप्रेशन को ठीक करने के लिए उपयोग की जाने वाली कुछ कैटेगरी की दवाओं के साथ